नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका DAILY NIFTY ANALYSIS पर। मेरा नाम है चिराग और पिछले वीडियो में हमने निफ्टी के फाइव मिनट चार्ट में समझा था, यहाँ से वन टू थ्री और फोर के बाद फिफ्थ का प्रोजेक्शन निकाला था, तो ये थर्टी एट और सिक्सटी वन परसेंट आ रहा था और ये ओवरऑल फिफ्थ का प्रोजेक्शन ये मिनिमम था। तो हमने डिस्कस किया था कि इस रेंज में ये वेव फाइव जो है वो कंप्लीट हो सकता है और ये यहाँ पे राउंड फिगर जो है ट्वेंटी फोर फोर हंड्रेड आ रहा था, तो हमने बात की थी कि इसके आसपास जो है ये टॉप वेव फाइव का बना सकता है और आज का हाई twenty four four zero one ही रहा और वहाँ से हमें एक डिक्लाइन देखने को मिला। उसके बाद थोड़ा सा साइडवेज जाके थोड़ा सा कंटिन्यू ये हुआ है। अभी आज के वीडियो में हम देखेंगे आगे क्या हो सकता है। कल के वीडियो में जैसा मैंने बोला था, आपने लाइक किया वीडियो, जो एवरेज लाइक होते हैं उससे ज़्यादा कल के वीडियो में लाइक आए हैं, तो आज मैं फिर से आपके सामने आ गया हूँ। हायर टाइम फ्रेम भी हमने कल देखा था वीकली में कि ये सिक्सटी वन परसेंट आना चाहिए ट्वेंटी फोर नाइन फिफ्टी सिक्स, और ये क्यों आना चाहिए, अगर नहीं आता है तो क्या, ये सब कुछ हमने जो कल डिस्कशन किया था वीडियो में, अगर आपने नहीं देखा तो वो कल का देख लीजिए कि ये क्यों आना चाहिए और अगर नहीं आता है तो फिर क्या इसमें चेंजेस होने चाहिए, वो आप कल के वीडियो में देख सकते हैं। अभी के लिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये निफ्टी का आवरली चार्ट है, यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं है, ये वन टू, और हमने कल भी ये भी डिस्कस किया था आवरली में कि ये थ्री फोर और फिफ्थ का प्रोजेक्शन तो अचीव हो रहा है, लेकिन ये भी ट्वेंटी थ्री परसेंट रिट्रेस नहीं किया है, तो हो सकता है कि ये वेव थ्री ही हो और जब ये इस रेंज में पूरा हो जाएगा या तो अभी हो चुका है तो ये पूरा twenty three to thirty eight percent की रेंज में वेव फोर का रिट्रेसमेंट दे सकता है, राइट। तो अपसाइड जो हमें अभी इस आवरली चार्ट को देख के लिमिटेड लग रही है और वहाँ पे भी इस बाउंस को अगर हम स्मॉलर टाइम फ्रेम में देखें कि ये यहाँ पे जो है वो इम्पल्स कंप्लीट लग रहा है कि नहीं, तो वो भी जो है हमने कल के वीडियो में देखा था कि उसका फिफ्थ जो है वहाँ पे वन टू थ्री फोर और आज वहाँ पे ट्वेंटी फोर फोर ज़ीरो वन का हाई लगा दिया है, राइट। अभी कंफर्मेशन कैसे आएगा, ये जो लास्ट वेव फाइव है उसका thirty eight percent twenty four two seventy के आसपास आ रहा है, तो इसके नीचे ट्रेड करने लगता है तो मतलब ये वेव फाइव पूरा मान लेंगे। और यहाँ पे जो इस चार्ट में हमने देखा ये वाला वेव फाइव वो कंप्लीट हो जाएगा, तो इस रेंज में डिक्लाइन हमें देखने को मिल सकता है। अब मान लीजिए कि ये, ये लेवल तोड़े ही नहीं, ये नहीं तोड़ता और यहाँ से बाउंस करता है, तो यहाँ पे चेंजेस क्या होगा, ये वन और टू के बाद यहाँ पे थ्री होगा, थ्री यहाँ पे नहीं, यहाँ पे ये वन टू थ्री फोर और फाइव, यहाँ पे थ्री, फिर ये फोर और एक और बाउंस इसके ऊपर जा सकता है, उसके बाद ये डिक्लाइन करेगा। उसके लिए कंफर्मेशन लेवल ये है, इसको ब्रेक करता है तो यहाँ से ये कंटिन्यू कर सकता है। अगर ऊपर जाता है तो कंफर्मेशन कब मिलेगा कि इसके ऊपर अब ये जा सकता है, तो इसका sixty one percent twenty four 362 के आसपास आ रहा है, मतलब इस हाई के आसपास। तो इस हाई को ऊपर ब्रेक करके सस्टेन करता है तो फिर फिफ्थ का प्रोजेक्शन निकालेंगे यहाँ से। लेकिन अगर इसके ऊपर नहीं जाता है तो ये कंटिन्यू कर सकता है इसको ब्रेक करके, जो हमने नीचे के लेवल देखे ये आवरली चार्ट में, इस रेंज में हमें डिक्लाइन देखने को मिल सकता है, राइट। तो अभी जो है अपसाइड जो है लिमिटेड है, इस रेंज में कहीं पे भी ये पूरा होके, जैसा हमने स्मॉलर टाइम फ्रेम में देखा, बहुत ज़्यादा अपसाइड यहाँ से नहीं लग रही है। अगर ये ब्रेक नहीं भी करता तो भी ज़्यादा ऊपर नहीं लग रहा है, तो ये इस रेंज में से या तो थोड़ा ऊपर जाके एक रिट्रेसमेंट हमें मिल सकता है, जो हमने आवरली चार्ट में देखा, राइट। तो कल के वीडियो में बस इतना ही है, कुछ ज़्यादा चेंजेस है नहीं। देखते हैं कल क्या होता है, उसको समझ के जो भी होगा telegram चैनल में अपडेट करेंगे, और उसके बाद वीडियो में भी आपकी लाइक्स अगर कंटिन्यू रही इसी तरीके से तो फिर कंटिन्यू वीडियो बनाएंगे, उसमें क्या है। ऐसे ही वीडियो देखते रहिए, लाइक करते रहिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।